Guys, uh, we will discuss the SN1 and SN2 reaction, SN1 and SN2 reaction, ठीक है। और ये आपका पार्ट है किसका, Haloalkanes एंड haloarenes का, ठीक है। तो इसको सही से देखिए कि, uh, SN1 and SN2 क्या होता है, ठीक है। तो it is the types of reaction. सबसे पहले तो हम बात करेंगे है क्या ये, एक it is a type of reaction, ठीक है। और टाइप ऑफ रिएक्शन में कौन सा है, सब्स्टिट्यूशन न्यूक्लियोफिलिक रिएक्शन, ठीक है। Substitution nucleophilic, substitution nucleophilic reaction, ठीक है। और इसका ये दो पार्ट है, S N one and S N two, ठीक है। तो एस एन वन क्या होता है और एस एन टू क्या होता है, सबसे पहले तो इसके फुल नेम देख लीजिए क्या होता है। एस एन वन है सब्स्टिट्यूशन, ठीक है, न्यूक्लियोफिलिक, ठीक है। एन वन मीन्स क्या है, nucleophilic unimolecular reaction, unimolecular reaction, ठीक है। इसी तरह से एस एन टू क्या है, substitution nucleophilic bimolecular reaction, bimolecular reaction, ठीक है। तो S N one and S N two, ठीक है, बोथ आर वेरी इंपॉर्टेंट, ठीक है, क्योंकि एग्जाम पर्पज से क्वेश्चन यहीं से आता है, ठीक है। तो सबसे पहले हम देख लें, किसको देख लें, एस एन, किसको देख लें, एस एन वन को देखें। एस एन वन क्या होता है आपका, सब्स्टिट्यूशन न्यूक्लियोफिलिक यूनिमॉलिक्यूलर रिएक्शन, और ये टाइप किस, किसका है, न्यूक्लियोफिलिक रिएक्शन का एक टाइप है, ठीक है, न्यूक्लियोफिलिक सब्स्टिट्यूशन रिएक्शन का एक टाइप है, ठीक है। तो इसमें होता क्या है, what happen here, अगर हम बात करते हैं कोई भी एल्किल हैलाइड ले लीजिएगा आप, जैसे हम ले रहे हैं C S three C L, ठीक है, और इसका रिएक्शन किससे करा रहे हैं, किसी भी बेस से हम करा रहे हैं, सपोज that N A उससे करा रहे हैं, तो आपका जो प्रोडक्ट बनता है इसमें क्या बनेगा, C S three O H, simple है आपका सी एस थ्री और ओ एच, और सोडियम पे चार्ज कैसा होता है प्लस, तो ये सी एल माइनस से अटैच हो जाएगा, ठीक है। So it will attach from the N A C L आपका निकल जाएगा, ठीक है। तो ये आपका प्रोडक्ट है, ठीक है। अब एस एन वन मैकेनिज्म हम पढ़ते हैं। मैकेनिज्म क्या होता है कि ये जो बन रहा है वो कैसे हो रहा है, कैसे रहा है, ठीक है, what happen there, ठीक है, किस प्रोसेस से आपका प्रोडक्ट फॉर्मेशन हो रहा है, ठीक है। तो सबसे पहले हम लोग क्या करेंगे कि C S three C L, ठीक है, ये आपका कार्बन है, कार्बन का वैलेंसी कितना होता है, फोर होता है, तो मैंने फोर बॉन्ड बना लिए, ठीक है, एक से सी एल जुड़ा हुआ है, ठीक है, और आपके ये क्या है, आपके सारे हाइड्रोजन्स हैं, ठीक है। अब बात आती है कि ये तो आपका हो गया एल्काइल हैलाइड्स, मिथाइल, अ, क्लोराइड इसका नेम है, ठीक है। इसमें आपको देखना क्या है, कुछ बॉन्ड्स एबव द प्लेन होते हैं, कुछ क्या होते हैं बिलो द प्लेन होते हैं। तो एबव द प्लेन हम डैश से अगर दिखाएँ, ठीक है, एबव द प्लेन अगर हम डैश से दिखाएँ तो बिलो द प्लेन हम किसको दिखाएंगे, वेस्ट से, ठीक है। तो आपका दो बॉन्ड प्लेन में है, एक आपकी तरफ आ रहा है और एक क्या है इस, अ, जो आपका बोर्ड है बोर्ड के नीचे जा रहा है, ठीक है। तो बोर्ड के नीचे जो जा रहा है इसको हम रेड से मेंशन कर दें, ठीक है, किससे मेंशन कर दें, रेड से मेंशन कर दें, ठीक, प्लेन पे कौन कौन से हैं, हाइड्रोजन क्लोराइड, ये आप, आपकी तरफ आ रहा है अपवर्ड और ये बैकवर्ड, ठीक है, रेड पे जो बैकवर्ड आ जा रहा है, ठीक है। अब अगर कोई अटैक करेगा, मान लीजिएगा OH आ रहा है, OH कहाँ से आ रहा है, OH कहाँ से आएगा, बेस है, OH क्या है, it is the base, sodium hydroxide base है। OH क्या है, कहाँ से जनरेट हो रहा है, बेस से जनरेट हो रहा है, ठीक है। तो बेसिक प्रॉपर्टी इस OH के पास है। OH क्या है, न्यूक्लियोफाइल है, it is the nucleophile है, ठीक है। और न्यूक्लियोफाइल क्या होते हैं, इलेक्ट्रॉन का एक्सेस होता है, चार्ज का एक्सेस होता है, ठीक है। न्यूक्लियोफाइल किस टाइप के होते हैं, न्यूट्रल न्यूक्लियोफाइल, और क्या है, कुछ चार्ज न्यूक्लियोफाइल होते हैं, और कैसे होते हैं, कुछ लोन पेयर्स होते हैं, ठीक है। मीनिंग क्या है उनके पास, एक्सेस इलेक्ट्रॉन्स कह सकते हो या चार्ज कह सकते हो। तो यहाँ पे चार्ज है, निगेटिव चार्ज है, ठीक है। अब देखिए प्लेन में केवल दो हैं, ठीक है, एक आपकी तरफ जा रहा है, एक नीचे जा रहा है, तो ये क्या करेगा, अटैक करेगा। किस पे अटैक करेगा, कार्बन पे अटैक करेगा, ठीक है। तो अगर कार्बन पे अटैक कर रहा है और Cl निकल रहा है तो ये आपका रिएक्शन होता है SN2। But इस टाइप के रिएक्शन में सबसे पहले आपका न्यूक्लियोफाइल अटैक यहाँ पे नहीं करेगा। क्या नहीं करेगा, न्यूक्लियोफाइल का अटैक नहीं होगा, ठीक है। अब सर क्या होगा, ये भी एक क्वेश्चन है, ठीक है। तो इसमें क्या होता है, सबसे पहले आपका क्लोराइड, क्लोराइड क्या करेगा, थोड़ा जब आप हीट दोगे, हीट की प्रेजेंस में क्या हो जाएगा, जो आपका क्लोराइड वाला है ये क्या करेगा, क्लोराइड यहाँ से रिलीज हो जाएगा। क्या रिलीज हो जाएगा, क्लोराइड रिलीज हो जाएगा, ठीक है। तो क्लोराइड जब रिलीज हो गया तो आपका बचा क्या, एक आपके जो एबव बॉन्ड्स थे, एबव हाइड्रोजन था, और एक आपका बिलो वाला जो हाइड्रोजन था, और चार्ज कैसा आ जाएगा, पॉजिटिव आ जाएगा, ठीक है। पॉजिटिव आयन कार्बन के पास है, मतलब ये कैसा बिहेव करेगा, इलेक्ट्रो, इलेक्ट्रोफाइल जैसा बिहेव करेगा, या हम बोल सकते हैं इलेक्ट्रोफिलिक सेंटर हो गया यहाँ पे। इसको दूसरा नाम देते हैं कि ये आपका बन गया इंटरमीडिएट, ये क्या हो गया, इंटरमीडिएट हो गया। इंटरमीडिएट क्या होते हैं कि रिएक्शन के बीच में बनेंगे और वो तुरंत उस पर क्या होगा, कोई न्यूक्लियोफाइल अटैक कर देगा, ठीक है। तो न्यूक्लियोफाइल यहाँ पे आपको क्या मिल रहा है, O H minus ion. ये ओ एच माइनस जब एक कटायन बनेगा तो ये कहेगा बेटा हम बॉन्ड बनाएंगे, तो ये आपका जो बॉन्ड बनाएंगे तो यहाँ पे क्या हो गया, प्लस माइनस जहाँ पे भी हो आके आप बॉन्ड बना लेंगे, ठीक है। चार्ज पार्टिकल जहाँ पे हो तो आपका क्या बना लेंगे, बॉन्डिंग हो जाएगा। तो कार्बन यहाँ पे क्या हो जाएगा, ये तो आपका एबव the bond था हाइड्रोजन, ये आपका बिलो था, और ये आपका यहाँ पे बॉन्ड बन गया। तो बॉन्ड बन गया तो मतलब क्या है, ये आपका प्रोडक्ट फॉर्मेशन आप किसका हो गया, मेथिल, मेथेनॉल का फॉर्मेशन हो गया। मेथ एक कार्बन है, मेथ सिंगल बॉन्ड है तो एन और प्लस ओ एच है तो ओ एल, ठीक है, आईयूपैक भी देखते रहो। तो अल्फा अगर हम वाबेल देखें तो ई एन ओ दोनों वाबेल है तो पहले वाबेल को हटा देंगे और क्या करेंगे, मिक्स कर दीजिए तो मेथेनॉल हो जाएगा, ठीक है। तो इस तरह से आपने देखा कि इसमें क्या हो रहा है, आपका कार्बोकैटायन बन रहा है। उस कार्बोकैटायन के बनने के बाद न्यूक्लियोफाइल का अटैक हो जाता है। अटैक होने के बाद आपका फॉर्मेशन ऑफ प्रोडक्ट हो जाता है। इसमें और सी चीज़ इसमें कहा जाता है कि SN1 मैकेनिज्म में क्या होता है, जो इसका फॉर्मेशन कार्बोकैटायंस का जो फॉर्मेशन है, यहाँ पे देख लीजिएगा, जो कार्बोकैटायन बन रहा है आपका, ये कार्बोकैटायन जब बनता है तो ये जो स्टेप होता है, ये वाला स्टेप, ठीक ठीक है, इसको हम साइन रिवर्सिबल बनाते हैं, ठीक है। रिवर्सिबल मतलब ये एक्सचेंज होता रहता है, सीएल जाएगा फिर बॉन्ड फॉर्मेशन भी हो सकता है। और इस स्टेप को हम बोलते हैं, बहुत अच्छा वर्ड देते हैं, रेट डिटरमाइनिंग स्टेप। क्या देते हैं, रेट डिटरमाइनिंग स्टेप बोलते हैं। मतलब इससे आप इस रिएक्शन का रेट डिटरमाइन कर सकते हो। रेट ऑफ रिएक्शन आपने केमिकल काइनेटिक्स में पढ़ा होगा, कोई नई बात नहीं है यहाँ पे, ठीक है। तो यहाँ पे जो इम्पोर्टेंट चीज़ है कि इस पूरे दो स्टेप की रिएक्शन है। पहला स्टेप कार्बोकैटायंस का फॉर्मेशन जो कि एक रिवर्सिबल रिएक्शन है, इसको बोलते हैं rate determining step, and after that it is converted to products formation. मतलब इसी आपका जो इंटरमीडिएट बना उस पर ओ एच अटैक किया और फॉर्मेशन ऑफ प्रोडक्ट हो गया। बट, बट आपको ध्यान क्या रखना है कि जो भी कार्बोकैटायन बने, ठीक है, जो भी कार्बोकैटायन बने वो स्टेबल कार्बोकैटायन हो। क्या हो, स्टेबल कार्बोकैटायन। अब स्टेबल कार्बोकैटायन क्या होता है, आपने पढ़ा होगा जब हम, हमने बात किया था कार्बोकैटायन में, तो आपका स्टेबिलिटी मैंने बताया था टर्सरी, सेकेंडरी, प्राइमरी। टर्सरी क्या होता है, जहाँ पे टर्सरी कार्बन क्या होता है, this one, ठीक है, ये कार्बोकैटायन है, सी कार्बन पे प्लस चार्ज है और इसको टर्सरी बोल देते हैं क्योंकि यहाँ पे तीन मिथाइल ग्रुप है, ठीक है, इसको क्या बोलते हैं, टर्सरी, ठीक है। एक होता है सेकेंडरी, मतलब एक हाइड्रोजन लगा देंगे, ठीक है, ये आपका चार्ज हो गया, ये आपका सेकेंडरी हो गया क्योंकि एक कार्बन से दो कार्बन जुड़े तो सेकेंडरी हो गया। फिर प्राइमरी हम देखते हैं तो प्राइमरी में क्या देखोगे, C S three, C S two. इसमें स्टेबिलिटी जब देखते हैं कार्बोकैटायन का तो सबसे ज़्यादा स्टेबल ये होता है क्योंकि ये सारे मिथाइल ग्रुप्स क्या है, इलेक्ट्रॉन डोनेटिंग है, तो इलेक्ट्रॉन देंगे तो चार्ज क्या होगा, न्यूट्रलाइज होगा। तो न्यूट्रलाइज किसमें सबसे ज़्यादा होगा, जिसमें सबसे ज़्यादा सी एस थ्री ग्रुप्स होंगे, ठीक है। ये क्या करेंगे, इलेक्ट्रॉन देंगे इस कार्बन को जिसके पास इलेक्ट्रॉन की डिफिशियंसी है, तो three methyl groups gives the more electrons to the carbon centre, तो ये सबसे ज़्यादा स्टेबल हो जाएगा, फिर ये होगा, फिर ये होगा। तो हमेशा ध्यान रखना है जब भी आप स्टेबिलिटी की बात करेंगे तो आपका कार्बोकैटायन क्या होना चाहिए, स्टेबल होना चाहिए, ठीक है। सपोज that आपका दिया है सी एस थ्री, अब इसी का हम दे-, देखिए यहाँ पे मैं स्टेबिलिटी के उससे बता रहा हूँ।
सी एस थ्री, ठीक है। अब यहाँ पे मैंने ब्रोमीन लगा दिया, तो सबसे पहले क्या होगा, इसमें आपका क्या बनेगा, स्टेबल कार्बोकैटायन फॉर्मेशन होगा, ठीक है, प्लस, ठीक है, और क्या हो जाएगा आपका बी आर, ठीक है, निकल जाएगा, है ना। तो ये आपका रेट डिटरमाइनिंग होगा। और यहाँ पे आपका क्या ओ एच माइनस अटैक कर देगा, ओ एच माइनस यहाँ से आएगा, ज्वाइंट हो जाएगा, तो ये स्टेबल कार्बोकैटायन है, ठीक है। कभी कभी होता है कि शिफ्ट, हाइड्रोजन शिफ्ट या मिथाइल शिफ्ट, बेंजाइल शिफ्ट, तो जब भी कार्बोकैटायन, अगर किसी कार्बोकैटायन पे बेंजिल ग्रुप जुड़ा हो, बेंजीन रिंग हो, ठीक है, तो ये माना जाता है सबसे ज़्यादा ये स्टेबल होता है, ठीक है। तो जहाँ बेंजिल ग्रुप हो उस कार्बन सेंटर को हम ज़्यादा स्टेबल मान के चलेंगे, ठीक है। अब बात आती है कि अब SN1 complete हुआ कि नहीं, तो अभी इसमें थोड़ा बहुत मैजिक बाकी है। इसमें देखिए सबसे पहले इसमें रेट डिटरमाइनिंग स्टेप हो गया। अब सेकेंड स्टेप में क्या होगा, जो आपका ये स्टेप हो रहा है ये आपका कैसा होगा, फास्ट स्टेप होगा, स्लो कौन सा ये है। इसमें एक प्रोसेस होता है जिसको बोलते हैं retention of configuration, retention of configuration, ठीक है। अब रिटेंशन ऑफ कॉन्फ़िगरेशन क्या होता है, तो रिटेंशन ऑफ कॉन्फ़िगरेशन की हम जब भी बात करते हैं, इसको हम थोड़ा हटा रहे हैं यहाँ पे, ठीक है, नहीं हटाना तो यहाँ पे लिखे दे रहे हैं। रिटेंशन सबसे पहले तो आपको कॉन्फ़िगरेशन आपने पढ़ा होगा आर एंड एस, ठीक है, नहीं पढ़ा तो फिर से देख लीजिएगा। कॉन्फ़िगरेशन are क्या होता है, आर के लिए जैसे सपोज that यहाँ पे मैंने क्लोरीन लिया, यहाँ पे मैंने ब्रोमीन लिया, यहाँ पे मैंने आयोडीन लिया, यहाँ पे मैंने एच लिया, तो आयोडो का जो सबसे ज़्यादा एटॉमिक मॉलिक्यूलर वेट किसका ज़्यादा होगा, ये हम बोल सकते हैं एटॉमिक नंबर जो भी आप मान के चलो, ठीक है, तो सबसे ज़्यादा इसका होगा, ठीक है, फिर आपका ब्रोमीन, ठीक है, तो इस तरह से। तो अगर हम वन टू मान लीजिएगा, वन इसको दे रहे हैं, टू इसको दे रहे हैं, थ्री इसको दे रहे हैं, फोर इसको दे रहे हैं, तो वन टू थ्री किधर जा रहा है एरो आपका, one two three anti clockwise जा रहा है, तो एंटी क्लाकवाइज मैंने बताया था एस, ठीक है। अगर इस तरह से जा रहा होता तो आर कॉन्फ़िगरेशन। तो मालिक्यूल क्या होना चाहिए, कायरल होना चाहिए, ठीक है, तब उसमें हम कॉन्फ़िगरेशन देख लेते हैं। तो इसमें कॉन्फ़िगरेशन, इसमें क्या है आपका थ्री सेम है, ठीक है, थ्री सेम है, ठीक है, ये सी एस थ्री हो गया, सी एल हो गया, ठीक है। तो इसमें तो चलो कॉन्फ़िगरेशन इसमें हम आर एस का अगर हम फैक्ट देखेंगे तो इसमें लगा नहीं पाओगे, बट अगर यहाँ पे कोई कायरल कार्बन होता तो आपका क्या हो जाता, रिटेंशन ऑफ कॉन्फ़िगरेशन हो जाता। रिटेंशन मतलब कॉन्फ़िगरेशन नेवर चेंज। अगर इसका आर कॉन्फ़िगरेशन है तो इसका भी क्या होगा, प्रोडक्ट का आर होगा। अगर रिएक्टेंट का एस है तो प्रोडक्ट का क्या होगा, एस होगा। मतलब कि इसको बोलते हैं रिटेंशन ऑफ कॉन्फ़िगरेशन। इन्वर्ट हो जाना मतलब चेंज होना, जैसे SN2 में जब हम पढ़ेंगे तो उसमें क्या हो जाएगा, अगर इसका आर है तो इसका क्या हो जाएगा, एस हो जाएगा, इसका एस है तो इसका आर हो जाएगा, ठीक है। तो इस कॉन्फ़िगरेशन को हम क्या बोल रहे हैं यहाँ पे, अगर आर है तो आर रहेगा, एस है तो एस रहेगा, और इसको बोलते हैं रिटेंशन ऑफ कॉन्फ़िगरेशन, ठीक है। तो यहाँ पे इस टाइप का रिएक्शन आपका कंप्लीट हो गया है, ठीक है। इसमें I think आपको समझ में आया होगा, ठीक है। तो ये हो गया आपका SN1, ठीक है। अब हम लोग देखेंगे क्या, SN2 देखेंगे। SN2 क्या होता है, मीन्स क्या हो जाएगा, सब्स्टिट्यूशन न्यूक्लियोफिलिक्स बाई मॉलिक्यूलर रिएक्शन, ठीक है। तो इसमें देख लो, तो SN2 में क्या होगा, सेम एग्जांपल ले लें, ठीक है। जैसे आपका हम मैं ले रहा हूँ यहाँ पे क्लोरीन, ये आपका प्लेन पे रख रहा हूँ इसको, ये आपका हाइड्रोजन, और एक हाइड्रोजन मैं यहाँ पे अपवर्ड डायरेक्शन में और एक बिलो the direction ले रहा हूँ, ठीक है। तो इसमें क्या होगा, इसमें आपका सबसे पहले क्या होगा, ओ एच माइनस अटैक कर देगा, फटाक से आएगा और फटाक से पीछे से जाएगा, ठीक है। ये आपका क्या होगा, ओ एच माइनस। अब पीछे से क्यों आ रहा है, बैकवर्ड डायरेक्शन से क्यों आ, ये हिट कर रहा है कार्बन को, इस कार्बन को, this is the carbon, ठीक है। तो होता क्या है कि आपका ये तो अपवर्ड डायरेक्शन, ये बिलो डायरेक्शन, तो प्लेन पे दो ही हैं, तो ईजिली ये बैक आ सकता है। और आने के बाद क्या होगा, इस कार्बन पे अटैक करेगा, तो अटैक करेगा तो मतलब क्लोरीन का जो बॉन्ड होगा ये क्या होगा, वीक हो जाएगा और ये फॉर्मेशन स्टार्ट हो जाएगा। तो इसमें एक ट्रांजिशन स्टेट बनती है, क्या बनती है, ट्रांजिशन स्टेट बनती है। ट्रांजिशन स्टेट बहुत कम समय के लिए बनती है और क्या होता है बाद में वो चेंज हो जाता है किसमें, प्रोडक्ट में। तो यहाँ पे इस कार्बन पे क्या अटैक हो गया, ओ एच का अटैक हो गया, और धीरे धीरे ये क्लोरीन बॉन्ड वीक हुआ और ये टूट, टूटने लायक हो जाता है यहाँ पे, ठीक है। ये आपका प्लेन पे है, ये आपका बिलो the plane है और डैश पे एक अपवर्ड डायरेक्शन एक, ठीक है। तो यही मॉलिक्यूल मैंने ड्रा किया, ओ एच का अटैक करा दिया यहाँ पे, तो ये बॉन्ड यहाँ पे बनना स्टार्ट होगा और ये टूटना स्टार्ट हो, स्टार्ट होगा। तो ट्रांजिशन स्टेट में breaking of bonds and formation of bond दोनों process takes place. So transition state, ठीक है, इसमें बनती है। और फिर क्या होता है, क्लोराइड अपने आप को यहाँ पे निकल, क्लोराइड क्या करेगा, अपने आप को हटा लेगा, ठीक है। और ये जो आपका बॉन्ड है यहाँ पे न्यू बॉन्ड ओ एच का बन जाएगा, ठीक है। अब इसमें देखिए ओ एच बैक साइड से आया, ठीक है, जबकि इसमें उ-, इसके पहले जो एस एन में देखा कि पीछे से आगे से आ रहा था, ठीक है। तो इसमें कॉन्फ़िगरेशन चेंज हो जाता है, आर से एस हो जाएगा और एस है तो क्या हो जाएगा, आर हो जाएगा। और इसको बोलते हैं inversion of configuration, inversion of configuration, inversion of configuration, ठीक है। तो ये आपका हो गया SN2, ठीक है। कंसंट्रेशन डिपेंडेंट होता है, मतलब जितना ज़्यादा ओ एच होगा उतना ज़्यादा ओ एच माइनस रिएक्टेंट पे अटैक करेंगे, तो दोनों का जो कंसंट्रेशन है ये आपका डिपेंडेंट है, कंसंट्रेशन डिपेंडेंट है, कंसंट्रेशन डिपेंडेंट रिएक्शन है, ठीक है। बाई मॉलिक्यूलर मतलब दो आपके, अ, रिएक्टेंट यहाँ पे यूज हो रहे हैं, न्यूक्लियोफाइल और आपका जो रिएक्टेंट मॉलिक्यूल है, ठीक है।
तो काइनेटिक्स की बात करते हैं तो इसमें सेकेंड आर्डर काइनेटिक्स को ये फॉलो करता है, सेकेंड आर्डर काइनेटिक्स को फॉलो करता है, ठीक है। क्योंकि मतलब क्या है कि rate depends upon the concentration of both reactant. Reactant मतलब ओ एच माइनस और आपका मेथिल क्लोराइड, इसके दोनों कंसंट्रेशन पे ये रिएक्शन डिपेंड करती है, ठीक है। तो एस एन टू में आपने देखा कि कुछ इन्वर्जन ऑफ कॉन्फ़िगरेशन यहाँ पे टेक्स प्लेस, और इसमें क्या होता है, इसको हम बॉन्ड लाइन आप एन सी ई आर टी में देखोगे तो एन सी ई आर टी में उन्होंने बॉन्ड्स बना दिए, ठीक है, कि ये ओ एच है, ये आपका कार्बन है और यहाँ पे छोटे-छोटे हाइड्रोजन है, ठीक है। तो स्टार्ट में आपका अटैक करेगा, ओ एच आएगा, इससे बॉन्ड बनाएगा, ठीक है। तो इसमें उन्होंने एक ball like structure, stick like structure को शो किया है, तो आपको वहाँ पे कोई मतलब ऐसा सोचना नहीं है कि ये क्या है, ठीक है। तो ये हो गया आपका, ठीक है। तो I think आपको SN1 और SN2, ठीक है, दोनों रिएक्शन में डिफरेंस आपको पता चला होगा, ठीक है। दोनों रिएक्शन इंपॉर्टेंट हैं और हमेशा एग्जाम में आती हैं, ठीक है। तो दोनों में डिफरेंस आपने देखा क्या क्या डिफरेंस है, और आगे हम लोग पढ़ेंगे दूसरे टाइप की रिएक्शंस, ठीक है, जो भी आएंगे, ठीक है। सो, अ, अगर हम इसमें क्वेश्चंस की बात करें तो क्वेश्चंस जो आते हैं इसमें एक चीज़, अ, बहुत इंपॉर्टेंट है, अगर हम देखेंगे तो वो है आपका, उसमें हम देखेंगे क्या SN2 reaction, और SN2 में हम देखेंगे क्या आपका एक एन सी ई आर टी में दिया है कॉन्सेप्ट कि कोई एक कार्बन इन्होंने बनाया है और इस कार्बन से मेथिल अटैच किया है और उसको उन्होंने ओपन कर दिया है। मेथिल क्या होता है, सी एस थ्री, तो मैंने ओपन कर लिया, दूसरा मेथिल लगाया, एक तीसरा मेथिल लगाया, तो आपने देखा है स्ट्रक्चर बहुत ज़्यादा, अ, डरावना लग रहा है, ठीक है, बट उसमें आपको कोई डर, डरने वाली बात नहीं है। और यहाँ से उन्होंने अटैच किया है क्या, ब्रोमाइड, ठीक है, और इन्होंने उसमें शो किया, इसको मैं यहाँ पे डिलीट करता हूँ, ठीक है, क्योंकि कोई मतलब नहीं है इससे। तो यहाँ पे उन्होंने दिखाया है कि कोई न्यूक्लियोफाइल आ रहा है, कोई न्यूक्लियोफाइल क्या कर रहा है, अटैक कर रहा है। ये क्या है आपका न्यूक्लियोफाइल, ठीक है, एन ओ माइनस, ठीक है। उन्होंने एक दूसरा मॉलिक्यूल ड्रा किया है जो कि सेम मॉलिक्यूल है, बट उसमें जो डिफरेंस आया है केवल, ठीक है, इसमें क्या है, ये आपका H हो गया। तो इसमें देखा आपने दो सी एस थ्री हैं, इसमें तीन सी एस थ्री हैं, ठीक है। एक और मॉलिक्यूल उन्होंने ड्रा किया है जिसमें केवल एक सी एस थ्री है, जिसमें एक सी एस थ्री है, ठीक है। ये आपका हो गया H और ये आपका H, ठीक है। तो आपने देखा इसमें न्यूक्लियोफाइल एक मॉलिक्यूल आपका ये है, ठीक है, ए आपका मॉलिक्यूल बी है और एक मॉलिक्यूल सी है, ठीक है, बी ए आपका ए है। इन्होंने पूछा है कि एस एन टू सबसे ज़्यादा, एस एन टू का आर्डर क्या होगा, ठीक है, तो एस एन टू सबसे ज़्यादा किस में होगा और एस एन वन किसमें होगा, ठीक है, ये आपका क्वेश्चन था, ठीक है। और इस क्वेश्चन में अगर हम बात करते हैं तो एस एन टू रिएक्शन सबसे ज़्यादा जो रेट ऑफ रिएक्शन होगा किसमें होगा, जिसमें जो मॉलिक्यूल, तीनों मॉलिक्यूल में जो सबसे कम हिंड्रेंस जिसमें होगा, हिंड्रेंस मतलब जिसमें ग्रुप्स बहुत कम होंगे, ठीक है, मतलब ये जैसे ये है आपका, तो इसमें बोलते हैं ये सारे ग्रुप सी एस थ्री, ठीक है, तीनों बल्कि ग्रुप प्रेजेंट है, ठीक है, और इस ग्रुप की वजह से मॉलिक्यूल में क्या होता है, स्टेरिक हिंड्रेंस, क्या नाम देते हैं, स्टेरिक हिंड्रेंस, ठीक है, पैदा हो जाता है। स्टेरिक हिंड्रेंस क्या होता है कि कोई बल्कि मॉलिक्यूल जब किसी कार्बन से अटैच होता है तो न्यूक्लियोफाइल जो अटैक करने, अटैक पीछे से करना चाह रहा है वो अटैक नहीं कर पाता है, ठीक है, क्योंकि इसको एंट्री होने में क्या होगी, प्रॉब्लम होगी, और प्रॉब्लम अगर हुई तो इस कार्बन तक वो पहुंच नहीं पाएगा। तो रेट ऑफ रिएक्शन थर्ड वाले का क्या हो जाएगा, सबसे कम हो जाएगा थर्ड वाला, फिर उससे ज़्यादा किसका होगा, सेकंड वाले का, सबसे ज़्यादा किसका होगा, वन वाले का, ठीक है। ऐसा क्यों? तो ऐसा इसलिए क्योंकि, हाँ सॉरी, इसमें एक चीज़, इसमें क्या है, अगर हम एस एन वन की बात करते हैं, ठीक है, एस एन वन में क्या होगा, हाँ S sorry sorry for that, sorry for that, sorry for that, हाँ तीनों मॉलिक्यूल में अगर हम एस एन टू का आर्डर दे, देखेंगे तो एस एन टू सबसे कम किस में होगा, सबसे कम एस एन टू किसमें होगा, इसमें होगा थ्री, फिर टू सही लिख रहे थे हम, थ्री टू वन, और एस एन वन का आर्डर हम देखेंगे तो टर्सरी, सेकेंडरी और प्राइमरी। अब सर ऐसा क्यों होता है कि टर्सरी इज एस एन वन में ज़्यादा हो रहा है, क्यों हो रहा है, क्योंकि पीछे से अटैक कर रहा है, पीछे से कोई हिंड्रेंस नहीं है मॉलिक्यूल में, बैकवर्ड डायरेक्शन से जो भी न्यूक्लियोफाइल आएगा वो कार्बन तक पहुंचने, पहुंचने तक क्या होगा, सॉरी, वो उस, आ, पीछे से जब बैकवर्ड डायरेक्शन से कोई भी रीजन अटैक करेगा, न्यूक्लियोफाइल अटैक करेगा, तो यहाँ तक नहीं पहुँचने में काफ़ी दिक्कत होगी। जबकि इस साइड से जब एस एन वन में क्या होता है, फ्रंट साइड अटैक होता है, इसमें बैक साइड अटैक होता है, तो फ्रंट साइड तो ईजिली आ जाएगा बट बैक साइड ईजिली नहीं आएगा, ठीक है, तो इसीलिए ये आपका आर्डर हो गया। तो ये हो गया question regarding the S N one and S N two, और I think आपको समझ में आ गया होगा, ठीक है, इसमें कुछ भी मैंने टफ नहीं समझाया, ठीक है। अब हम बात करेंगे तो यहाँ पे मैंने थोड़ा डिस्कस किया S N one S N two, जो कि एक बहुत इंपॉर्टेंट आपका रिएक्शन है और एग्जाम में इससे रिलेटेड क्वेश्चन आता ही आता है, ठीक है, तो ये हो गया। अब देखिए, अब हम लोग बात करेंगे थोड़ा।